वेलकम प्यारे बच्चों, question number three exercise 4.2। Give the step you will use to separate the variable and then solve the equation. Question number first, second and third, ये लगभग एक ही पैटर्न पर है, ठीक है। आपको क्या करना है, देखिए ये इक्वेशंस आपको दी गई हैं, जो यहाँ पर एक वेरिएबल है एन। पहले क्या होता था, या तो आपको ओनली थ्री एन दिया जाता था एल एच एस साइड पर, या आपको एन माइनस टू सिर्फ ये दिया जाता था। अब यहाँ पर क्या है, देखिए आपके साथ मल्टीप्लाई भी है और आपके साथ सब्ट्रैक्शन भी है, ठीक है। तो यहाँ पर दो तरीके से आपको दिए गए हैं। तो आपको क्या करना है, इस एन को सेपरेट रखना है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे यहाँ पर माइनस टू है, तो आपको पहले क्या करना पड़ेगा, पॉजिटिव का टू करना पड़ेगा, देन आपको क्या करना पड़ेगा, डिवाइड बाई थ्री करना पड़ेगा, तब जाके आपका ये एन सेपरेट निकलेगा, ठीक है। आइए सॉल्व करते हैं। अगर मैं ए पार्ट देखूं तो three n minus two equal to forty six, ठीक है, यही तो है। इसमें क्या करना आप देखिए, जो आपका माइनस टू है इसको हटाने के लिए आपका क्या करना पड़ेगा, ऐड टू करना पड़ेगा, ठीक है। तो add two to both side, तो थ्री एन माइनस टू आपको क्या करना पड़ेगा, plus two equal to forty six क्या करना पड़ेगा, प्लस टू, ठीक है। अगर plus two L H S में करेंगे तो प्लस टू आपको आर एच एस में भी करना पड़ेगा। थ्री एन टू से टू क्या हुआ आपका कैंसिल हो गया, equal to forty six plus two आपका हो जाएगा फोर्टी एट। अब three n equal to forty eight हो गया। अब इसका रिलेशन क्या है, मल्टीप्लाई का, क्या करना पड़ेगा आपको, डिवाइड करना पड़ेगा। जब माइनस होता है तो प्लस करना पड़ता है, प्लस होता है तो माइनस करेंगे, डिवाइड होता है तो मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई होगा तो डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई है, हम लोग डिवाइड करेंगे, divide by three to both side, ठीक है। तो three n by three equal to forty eight by three, three से थ्री कैंसिल हुआ और ये आपका सिक्सटीन टाइम्स आ जाएगा। तो एन की वैल्यू आपकी क्या आ जाएगी, सिक्सटीन आ जाएगी, ठीक है। और ये देखिए आपका वेरिएबल सेपरेट हो गया, ठीक है, सेपरेट मीन्स अलग हो गया, ठीक है। तो ये आपका हुआ फर्स्ट पार्ट। चलिए देखते हैं बी पार्ट। बी पार्ट यहां पर देखेंगे, five m plus seven equal to seventeen, ठीक है। देखिए यहां पर क्या है, पहले आप पॉजिटिव का सेवन है तो क्या करना पड़ेगा, नेगेटिव का सेवन, ठीक है। तो सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, subtract seven from both side, तो five m plus seven minus seven is equal to seventeen minus seven. तो फाइव एम सेवन से सेवन कैंसिल हो गया, is equal to seventeen में से सेवन जाएगा आपका टेन बचेगा, m is equal to ten upon five, ठीक है, फाइव टू या टेन, एम की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी, टू आ जाएगी, ठीक है, इस तरह से। Sorry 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 sorry, अच्छा मैंने इसको डायरेक्ट सॉल्व कर दिया ना, एक सेकेंड, स्टेप बाय स्टेप जैसा बोला था वो नहीं, चलिए कोई बात नहीं। ये आपका आ गया five m equal to ten. अब यहाँ पर देखिए इसका रिलेशन क्या है, मल्टीप्लाई का, तो आपको क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है, divide by five to both side, ठीक है, तो five m upon five equal to ten upon five, five से फाइव कैंसिल हुआ और फाइव टू या टेन, तो एम की वैल्यू क्या आ गई प्यारे बच्चों, टू आ जाएगी, ठीक है। इस तरह से आपका ये सॉल्व होगा। देखिए स्टेप बाय स्टेप आपको हटाना है, ठीक है, पहले ये माइनस टू को हटाना है, फिर आपका थ्री एन आएगा, फिर आपको थ्री को हटाना है, तब आपका आंसर आएगा, ठीक है। ये हुआ आपका ए एंड बी पार्ट। अब देखते हैं नेक्स्ट पार्ट। सी में देखिए क्या है, twenty p upon three equal to forty, ठीक है। यहां पर आप देखिए थ्री पहले किसमें है, डिवाइड में है, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री हटेगा, उसके बाद आपका ट्वेंटी पी आएगा, ये मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि ये थ्री आपका डिवाइड में है, multiply by three to both side, तो twenty p upon three into three equal to forty into three, ठीक है। थ्री से थ्री कैंसिल हुआ तो twenty p equal to forty three या one twenty, p equal to one twenty upon twenty, ठीक है। तो जीरो से जीरो कैंसिल हुआ, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो पी इक्वल टू कितना आ गया, सिक्स आ गया, ठीक है। ये आपका हो गया। आगे देखिए D part, three p upon ten equal to six, पहले टेन किसमें है, डिवाइड में, क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई, फिर ये थ्री किसमें है, मल्टीप्लाई, क्या करना पड़ेगा, डिवाइड। तो सबसे पहले मल्टीप्लाई करेंगे, multiply by ten to both side, तो three P upon ten into ten is equal to six into ten, ठीक है। दोनों तरफ होगा टेन टेन का मल्टीप्लाई, कैंसिल हो गया, three P equal to six ten जा सिक्सटी, ठीक है। ओहो ओहो, बार बार मिस्टेक हो रही, बार बार मिस्टेक हो रही है, बार बार मिस्टेक हो रही है। ये आपका ट्वेंटी पी था ना, अब ये आपका मल्टीप्लाई यहाँ पर डिवाइड करेंगे, divide by twenty to both side, ठीक है। चलिए, तो twenty P upon twenty equal to one twenty upon twenty, twenty twenty से ट्वेंटी कैंसिल हो जाएगा, जीरो जीरो कैंसिल, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो पी इजकल टू क्या आ जाएगा आपका सिक्स आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये आपका मल्टीप्लाई है तो क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, divide by three to both side, ठीक है। तो three P upon three equal to sixty upon three, ठीक है। थ्री से थ्री कैंसिल हुआ और ये आपका ट्वेंटी टाइम्स जाएगा, तो पी इजकल टू ट्वेंटी। इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व होंगे, ठीक है। हुआ क्या कि जैसे ये आया तो जैसे सिंपल इक्वेशन सॉल्व कर देना उसी तरह से सॉल्व हो गया, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं करना, आपको स्टेप बाय स्टेप करना है, मल्टीप्लाई है आपको डिवाइड दिखा के सॉल्व करना है, ठीक है। इस तरह इसमें होगा। तो आपका बी और सी पार्ट में थोड़ा सा भूल गए थे, इस वजह से ये थोड़ा मिस्टेक हुआ, कोई बात नहीं, इसको सही कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे। All the best.